इधर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Multiple Integrals का कंप्लीट playlist मिल जाएगा। Welcome to video number 23, जहाँ पे है हम थर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं on the topic beta and gamma function. ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप प्लीज़ आखिरी तक देखिए। ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, given that integral limit goes from zero to infinity x to power n minus one upon one plus x d x equals to pi upon sine n pi, ये आपको गिवन दिया हुआ है। Show that gamma n gamma one minus n is equals to pi upon sine n pi. हमें ये चीज़ को जो है प्रूव करना है where n is greater than zero and less than one. ये चीज़ दी हुई है, integration limit goes from zero to infinity x to power n minus one upon one plus x d x equals to pi upon sine n pi. हमें क्या प्रूव करना है, that is gamma n gamma one minus n is equals to pi upon sine n pi. ये जो है हमें यहाँ पे प्रूव करना है। ठीक है, तो अब हम जो है स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। तो जो आपको गिवन दिया हुआ है पहले उसको लिख लेते हैं, that is given क्या दिया आपको यहाँ पे, ये वाला पार्ट दिया हुआ है, तो इसको अपन यहाँ लिख लेंगे, integration zero to infinity x to power n minus one upon one plus x, this is equals to, okay यहाँ पे डी एक्स है, d x equals to pi upon sine n pi, ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है। वी नो दैट, हम जानते हैं that is beta m comma n, okay, beta m comma n, ये अपना एन है, ठीक है, ठीक है। Beta एम कॉमा एन अपना क्या होता है, gamma m gamma n upon में गामा एम प्लस एन, ये अपना होता है। We know that beta m comma n is equals to gamma m gamma n upon gamma m plus n. अब beta एम कॉमा एन अपना क्या होता है, देखो यहाँ पे हमने वीडियो नंबर 19 में जब हमने बीटा का मतलब Beta Function को डिटेल में देखा था, video number 19, okay, video 19 में हमने Beta Function को देखा था, वहाँ पे हमने इस चीज़ के बारे में डिस्कस किया हुआ था। Okay, that is beta m comma n is equals to integration zero to infinity x to power m minus one upon one plus x power m plus n d x, which is again equals to integration zero to infinity x to power n minus one upon one plus x power m plus n d x. तो हम ये बोल सकते हैं that is beta m comma n is equals to integration zero to infinity x to power n minus one upon one plus x power n plus n d x. हम इसको जो यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो this implies beta m comma n is equals to integration zero to infinity, यहाँ पे अपना क्या हो जाएगा x to power n minus one upon one plus x power में एम प्लस एन हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए d x which is again equals to gamma m gamma n upon gamma m plus n, ये आपको यहाँ पे यहाँ पे मिल गया, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, इस चीज़ को डिनोमिनेटर को अपन क्या करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में लिखा सकते हैं, तो इसको अपन ऐसे लिख लेंगे, that is इसको पर लिख लेते हैं गामा एन गामा एम। देखो इसका ऑर्डर जो है ना इसको अपन चेंज भी कर सकते हैं, एक ही मतलब है। इसको अपन यहाँ पे लेके आ जाएंगे तो ये अपना हो जाएगा गामा एम प्लस एन, इसको ब्रैकेट में रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, into integration zero to infinity x to power n minus one upon one plus x power में एम प्लस एन, तो यहाँ पे देखिए डी एक्स, यहाँ तक हो गया है। अब देखो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम यहाँ पे करेंगे put m equals to one minus n, okay, क्योंकि यहाँ पे जो हमको प्रूव करना है यहाँ पे क्या है गामा एन है, लेकिन यहाँ पे क्या है gamma n one minus n है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे एम की वैल्यू को अपन one minus n put up कर लेते हैं, ठीक है। तो ये अपना क्या हो जाएगा फिर देखो ये अपना gamma n gamma one minus n, okay, this is equals to यहाँ पे क्या हो जाएगा ये गामा एम मतलब one minus n plus n, okay. तो यहाँ पे जो है उसको एज it is लिख लेते हैं, integration zero to infinity x to power n minus one upon में वन प्लस एक्स, एम मतलब वन माइनस एन, तो यहाँ पे क्या है प्लस एन, तो यहाँ पे लिखिए डी एक्स। अब देखो यहाँ पे एन एन कैंसिल, यहाँ पे एन एन कैंसिल, तो हमारे पास यहाँ पे क्या बच रहा है, यहाँ पे ये एज it is रहेगा, this is equals to ये अपना क्या है गामा वन है, ओके। यहाँ पे अपने पास क्या बचेगा इंटीग्रेशन ज़ीरो टू इन्फिनिटी, यहाँ पे that is x की power n minus one upon में वन प्लस एक्स, तो यहाँ पे देखिए डी एक्स, ओके। अब गामा वन की वैल्यू क्या होती है, गामा वन की वैल्यू हमने देखा था वीडियो नंबर ट्वेंटी में, जहाँ पे हमने Gamma Function के बारे में पढ़ा था, ओके। Gamma Function के बारे में जब हमने पढ़ा था तब यहाँ पे देखा था हमने gamma one equals to one, okay. Gamma one की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट इंप्लीमेंट करेंगे, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। अब ये क्या है अपना, देखो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है that is given that this equals to pi upon sine n pi, ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको अपन डायरेक्ट यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो ये अपना वन हो जाएगा। इसकी वैल्यू क्या है, that is pi upon sine n pi. Since हम यहाँ पे लिख सकते हैं integration zero to infinity x to power n minus one upon one plus x d x, ये क्या होता है अपना pi upon sine n pi, और ये जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है। ओके, यहाँ पे क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं दैट इज़ हमको जो यहाँ पे निकालना था, देखो यहाँ पे शो दैट, यहाँ पे था क्वेश्चन में show that gamma n into gamma one minus n equals to pi upon sine n pi, और यही है जो हमने यहाँ पे फाइनली प्रूव कर लिया है। ठीक है, तो ये अगर अपने ये एल एच एस है तो अपने ये आर एच एस हो गया, तो यहाँ पे लिख सकते हैं दैट इज हेंस। ठीक है, तो इसीलिए मैंने कहा था कि जो Beta Function है, जो वीडियो नंबर 19 में हमने Beta Function देखा था डिटेल में, ओके, Beta Function देखो यहाँ पे, उसको हमको यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, रिजल्ट्स हैं, इस वीडियो को मिल जाएगा और ये सब आपको कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट होते हुए दिखेगा। ये वाला जो, आ, फार्मूला है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला था। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, है ना। उसी तरीके से Gamma Function अगर देखेंगे तो जो उसका डेफिनेशन के हिसाब से जो उसका निकलता है जनरल फार्मूला, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये रिजल्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ये रिजल्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। फिर ये जो एक आउटकम आया था ये भी इम्पोर्टेंट है, और लास्ट में ये जो है ये भी very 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 important. Okay, तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला है। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, and thank you so much for watching this video. Thank you.